Hello friend, myself Tushar Shukla और आप लोगों के लिए गुड न्यूज़ कि SSC CPO का नोटिफिकेशन आ गया है, जिसमें कि एसएससी रिक्रूटमेंट करेगा अराउंड 1700 सब इंस्पेक्टर के लिए। तो आप लोगों के लिए गोल्डन अपॉर्चुनिटी है सिलेक्शन लेने की। और इस वीडियो में मैं कवर करूंगा important dates, age limit, exam pattern और एजुकेशनल qualification. और साथ ही मैं कोशिश करूंगा कि इस एग्ज़ाम से रिलेटेड आपके सारे डाउट क्लियर कर दूं कि आप सिर्फ फोकस कर पाएँ अपनी पढ़ाई पे। तो हम स्टार्ट करते हैं Important डेट्स के साथ। जो ऑनलाइन एप्लीकेशन स्टार्ट होने की डेट है वो है 17 जून और ऑनलाइन एप्लीकेशन की लास्ट डेट है 16 जुलाई। फ़ी पेमेंट की लास्ट डेट है 18 जुलाई। और जो स्टूडेंट ऑफलाइन मोड के थ्रू फी पेमेंट करना चाहते हैं उनके लिए चालान जनरेट करने की लास्ट डेट है ट्वेंटी जुलाई और साथ ही में उस चालान को डिपॉजिट करने की लास्ट डेट है ट्वेंटी सेकेंड जुलाई। और जो सबसे Important डेट है कि एग्ज़ाम कब होगा पेपर फर्स्ट का, वो एसएससी ने रखी है ट्वेंटी नाइन सितंबर से लगा के फिफ्थ अक्टूबर तक, क्योंकि नंबर ऑफ़ स्टूडेंट बहुत हो जाते हैं, इसीलिए exam different date different time slot में कंडक्ट किया जाता है। और जो पेपर सेकंड की डेट है वो फर्स्ट मार्च 2021 है। ये सारी इंफॉर्मेशन थी डेट से रिलेटेड। और स्टूडेंट से मेरी एक रिक्वेस्ट रहेगी कि जो पेपर फर्स्ट या फिर पेपर सेकंड की डेट है वो एक ए फोर शीट में लिख के अपनी स्टडी टेबल के पास लगा लें, ताकि आपको एक मोटिवेशन मिलती रहे एग्ज़ाम प्रिपरेशन के लिए। अब हम आगे बढ़ते हैं। अब हम देखेंगे कि जो सब इंस्पेक्टर की पोस्ट हैं वो कौन-कौन सी हैं। तो इसमें जो दो सब इंस्पेक्टर की पोस्ट हैं वो एक है CAPF के लिए, सेंट्रल आर्म पुलिस फोर्स, और दूसरी है Delhi Police के लिए। अब हम देखते हैं इन दोनों में डिफरेंस क्या है। जो sub inspector general duty CAPF वो कैटेगराइज किया जाता है ग्रुप बी की जॉब के लिए, और जो sub inspector executive Delhi police में है वो एक ग्रुप सी की जॉब है। तो ये आप, आप पे डिपेंड करना करता है कि आप CAPF को ज्वाइन करना चाहते हैं या Delhi Police को ज्वाइन करना चाहते हैं। अब हम आगे बढ़ेंगे और वैकेंसी से रिलेटेड और भी इंफॉर्मेशन देखेंगे। Delhi Police में जो मेल की टोटल vacancies है वो है 91। आप अपनी कैटेगरी वाइज देख सकते हैं कि आपकी कैटेगरी के लिए कितनी पोस्ट हैं। और जो फीमेल की टोटल पोस्ट है वो 78 है।
ये था Delhi Police की वैकेंसी के बारे में। अब हम आगे देखेंगे CAPF में टोटल कितनी vacancies हैं। और इस आगे बढ़ने से पहले आपको ये बताना चाहूँगा CAPF में क्या-क्या आता है। CRPF, BSF, ITBP, CISF, SSB, इन सारी जो आर्म्ड ग्रुप है उसमें आपको सब इंस्पेक्टर की पोस्ट पे काम करने का मौका मिलेगा यदि आपका सिलेक्शन हुआ। और हम देखेंगे जो इम्पोर्टेंट कितनी पोस्ट है CAPF में। तो CAPF में जो टोटल पोस्ट है वो है 1395, जो कि अप्रॉक्स है 1400। और जो एक्स सर्विसमैन के लिए है वो है 139। तो हम जोड़ते हैं Delhi Police और जो CAPF की vacancies, तो अप्रॉक्स होता है हमारा 1700। तो बहुत अच्छी अपॉर्चुनिटी है आप लोगों के लिए। अब इस अगला सेक्शन है रिजर्वेशन का। इसमें कोई इम्पोर्टेंट नहीं है जो मैं आपको एक्सप्लेन करूं, वो आप देख सकते हैं अपने आप में। इसके बाद हम देखेंगे आता है नेशनलिटी। इसमें कि हर जो इंडिया की vacancies होती है उसमें सब कॉमन होता है, आप इसमें भी आपके लिए कुछ नया नहीं है तो इसमें कुछ एक्सप्लेन नहीं करूंगा। जो अगला Important सेक्शन है वो है एज लिमिट से रिलेटेड। जो आपकी एज लिमिट काउंट होगी वो काउंट होगी फर्स्ट जनवरी 2021 के बेसिस पे। और इसमें एज लिमिट कितनी है, 20 ईयर टू लेके 25 ईयर्स तक। ये है आपकी एज लिमिट। और कैंडिडेट अपनी बर्थ डेट और देख लेंगे कि मिनिमम और मैक्सिमम कितनी रिक्वायरमेंट है अपनी एज के हिसाब से। और इसमें काफ़ी रिलैक्सेशन भी दी गई है डिफरेंट ग्रुप ऑफ कैंडिडेट्स के लिए, जैसे S C S S C S T candidates के लिए, ओ बी सी के लिए, एक्स सर्विसमैन के लिए। तो आप अपने शेड्यूल के हिसाब से या फिर अपनी कैटेगरी से हिसाब से अपनी अपनी इसमें देख लेंगे कि आपको कितना रिलैक्सेशन दिया गया है। इसमें Delhi Police के लिए अलग से रिलैक्सेशन भी है कुछ पोस्ट के लिए, तो आप देख लेंगे। अब हम देखते हैं एजुकेशन qualification की डिमांड क्या है इस exam के लिए। तो सिर्फ सिंपल रिक्वायरमेंट है बैचलर डिग्री, कि आपको किसी भी रिकॉग्नाइज यूनिवर्सिटी से आप ग्रेजुएट हो तो आप फॉर्म फिलअप कर सकते हो। और ये मैटर नहीं करता है आप किस स्ट्रीम से हैं, साइंस से हैं, कॉमर्स से हैं या आर्ट्स से हैं, वो मैटर नहीं करता है, आप बस ग्रेजुएट होने चाहिए इस exam के लिए। और दूसरी Important चीज़ जो कि मेरे पास काफ़ी डाउट आते रहते हैं कि जो स्टूडेंट फाइनल ईयर में क्या वो इस exam को फिलअप कर सकते हैं, इस exam के फॉर्म को? हाँ गाइस, आप लोग भी exam को फिलअप कर सकते हैं, बशर्ते आपकी फर्स्ट जनवरी 2021 तक exam के रिजल्ट, प्रोविजनल डिग्रीज और मार्कशीट आ जानी चाहिए, तो आप भी वैलिड हैं इस exam के लिए। और कोशिश करिएगा अगर तब तक भी नहीं हो पाता तो पेपर सेकेंड तक आपके पास सारे डॉक्यूमेंट्स आ जाने चाहिए। और हम आगे बढ़ते हैं और एक स्पेशल रिक्वायरमेंट है Delhi Police के लिए, वो हम देखते हैं।
जो Delhi Police के लिए मेल्स की एक रिक्वायरमेंट है कि उनके पास एक वैलिड ड्राइविंग लाइसेंस होना चाहिए मोटरसाइकिल और कार के लिए, तभी वो इस qualification होगा इस exam के लिए। और जो कि टेस्ट किया जाएगा फिजिकल एंड्योरेंस और मेजरमेंट टेस्ट के टाइम पे। तो हमने क्या देखा कि Delhi Police के जो मेल कैंडिडेट होंगे उनके लिए स्पेशल रिक्वायरमेंट क्या है, वैलिड ड्राइविंग लाइसेंस। अब हम देखते हैं इस exam को हमें कैसे अप्लाई करना है। अप्लाई करने के लिए हमें जाना है एसएससी की ऑफिशियल जो वेबसाइट है वहाँ जाके, और अगर हमने ऑलरेडी एसएससी के फॉर्म फिलअप कर रखे हैं तो हमारे पास आईडी होगी, तो उसके थ्रू हम एग्जाम फॉर्म फिलअप कर सकते हैं। साथ ही में अगर हम फर्स्ट टाइम एसएससी का फॉर्म फिलअप कर रहे हैं तो सबसे पहले हमें अपना रजिस्ट्रेशन करना है, उसके बाद हम क्या हमें लेटेस्ट फ़ोटो लगानी है और उस पर की डेट मेंशन होनी चाहिए किस किस डेट को हमने वो फ़ोटो ली है। ये थी अप्लाई करने से रिलेटेड इंपॉर्टेंट इंफॉर्मेशन। अब हम देखते हैं एप्लीकेशन फ़ी क्या है इस फॉर्म के लिए, तो जो कि है हंड्रेड रुपीज़, और जो कि कुछ सेक्शन है उनके लिए फ़ी एग्जेम्प्ट करी गई, जैसे जैसे कि वीमेन कैंडिडेट और जो कैंडिडेट बिलोंग करते हैं एससी कैटेगरी से, शेड्यूल्ड ट्राइब से और एक्स सर्विसमैन, उनके लिए फ़ी एग्जेम्प्ट करी जाती है। और आप लोगों से रिक्वेस्ट है कि फॉर्म फिलअप करने से पहले इन सारे पॉइंट्स को डीपली स्टडी कर ले, क्योंकि exam का जो फॉर्म होता है साल में एक बार आता है और अगर कोई भी गलती से मिस्टेक हो गई तो आपको फिर एक साल के लिए वेट करना पड़ेगा। इसलिए आपको अच्छे से फॉर्म फिलअप करना है और कोई मिस्टेक नहीं करनी है। उसके बाद हम देखते हैं सेंटर ऑफ एग्जामिनेशन कि जो एग्जामिनेशन के सेंटर हैं वो कहाँ कहाँ पे है। और इससे रिलेटेड एक और इम्पॉर्टेंट इंफॉर्मेशन कि जब आप फॉर्म फिलअप करेंगे तो आपको तीन प्रायोरिटीज़ देनी पड़ेंगी अपने एग्ज़ाम सेंटर के लिए, जैसे कि आप भागलपुर, मुजफ्फरपुर या फिर पटना, आप किसी भी तीन सेंटर के नाम दे सकते हैं अपने चॉइस के। तो मैं वीडियो को आप पॉज करते करते देखते रहिए कि आपके रीजन में कौन-कौन से सेंटर हैं, क्योंकि सारे सेंटर्स को बताने से वीडियो और भी लंबी हो जाएगी। तो आप प्लीज़ देखते रहें वीडियो पॉज करके कि आपके रीजन के लिए कौन से सेंटर हैं। जैसा कि हम स्टार्ट करते हैं सेंट्रल रीजन से, उसके बाद आती है ईस्टर्न रीजन, उसके बाद है कर्नाटका केरला रीजन, उसके बाद है नॉर्दर्न रीजन, उसके बाद है नॉर्थ ईस्टर्न रीजन, फिर है सदर्न रीजन और फिर है वेस्टर्न रीजन, उसके बाद मध्य प्रदेश सब रीजन, अब हम बात करते हैं एग्ज़ाम पैटर्न की, जिसको भी बोला जाता है स्कीम ऑफ एग्ज़ाम, जो कि डिवाइड है exam paper first, physical standard test, जिसको भी हम बोलते हैं physical endurance test PET, paper second, और उसके बाद है डिटेल्ड मेडिकल एग्जामिनेशन। अब हम देखेंगे इनको वन बाय वन डीपली। जो पेपर फर्स्ट है, जिसकी की डेट हमने आगे डिस्कस कर ली थी, इसको चार पार्ट्स में डिवाइड किया गया है। जनरल इंटेलिजेंस और रीजनिंग, जिसके कि 50 क्वेश्चन होंगे और 50 मार्क्स होंगे। जनरल नॉलेज और जनरल अवेयरनेस, सिमिलर पैटर्न है इसका भी। Quantitative aptitude, similar pattern. English comprehension, 50 question 50 marks. तो टोटल हमारे पास कितने क्वेश्चन हो गए? 200 क्वेश्चन। टोटल मार्क्स कितने हैं? 200। और हमारे टाइम अलॉकेशन कितना है? 2 आवर्स का। तो पेपर फर्स्ट एक बार हम फिर से देख लेते हैं। टोटल क्वेश्चन है हमारे 200, टोटल मार्क्स है 200, टाइम ड्यूरेशन है 2 आवर्स का। अब हम देखते हैं पेपर सेकंड में। पेपर सेकंड में सिर्फ एक ही एग्ज़ाम होगा, जो कि होगा इंग्लिश लैंग्वेज और कॉम्प्रिहेंशन का, जिसमें कि 200 क्वेश्चन आएंगे 200 मार्क्स के, और जिसकी की ड्यूरेशन होगी 2 आवर्स की। तो हम देख सकते हैं इस पूरे एग्ज़ाम में इंग्लिश लैंग्वेज का कितना इम्पोर्टेंट रोल है कि 50 मार्क्स का आएगा आपके पेपर फर्स्ट में और 200 मार्क्स का आएगा पेपर सेकंड में। तो टोटल वेटेज कितना है? 250 मार्क्स की इंग्लिश की। तो आपको कोशिश करनी है कि इंग्लिश में बहुत अच्छी पकड़ बनानी है, जिससे कि आपको इस एग्ज़ाम को क्लियर करने में कोई डिफ़िकल्टी नहीं हो। और जो पेपर फर्स्ट का जो पहला सेक्शन है, फर्स्ट सेकंड थर्ड, वो हिंदी इंग्लिश दोनों में होंगे, और जो फोर्थ है वो सिर्फ इंग्लिश में होगा। और साथ ही में यहाँ पे नेगेटिव मार्किंग है, जो कि होगी 1/4, यानी अगर आप एक क्वेश्चन गलत करते हैं तो सर 0.25 मार्क्स आपके काटे जाएंगे। अब हम आगे बढ़ते हैं, देखते हैं कि जिन स्टूडेंट ने एनसीसी सर्टिफिकेट कर रखा है उनको एक थोड़ा सा एक्स्ट्रा बोनस मार्क्स मिलेंगे पेपर फर्स्ट और पेपर सेकंड दोनों में। जिनके पास सी सर्टिफिकेट है उन्हें 10 मार्क्स मिलेंगे, जिनके पास बी सर्टिफिकेट है उन्हें 6 मार्क्स मिलेंगे, और जिनके पास ए सर्टिफिकेट है उन्हें 4 मार्क्स मिलेंगे। तो जिन स्टूडेंट के पास एनसीसी सर्टिफिकेट है वो प्लीज़ फॉर्म में मेंशन करें और इसका प्रॉफिट उठाएं। अब हम देखते हैं इस एग्ज़ाम के लिए सिलेबस क्या है। पर सिलेबस स्टार्ट करने से पहले आपको मैं ये बताना चाहता हूँ कि इस वीडियो को मैं लंबा नहीं करना चाहता, इसीलिए यहाँ पे सिलेबस को उतना डीप में डिस्कस नहीं करूँगा। पर मैं आपके लिए एक सेपरेट वीडियो लेके आऊँगा जिसमें कि हम प्रीवियस ईयर एनालिसिस और सिलेबस को हम डीपली अंडरस्टैंड करेंगे। तो आप यहाँ पे वीडियो को पॉज करके देख लीजिए कि जनरल इंटेलिजेंस और रीजनिंग के लिए क्या-क्या टॉपिक आएंगे आपके एग्ज़ाम में।
जो कि पेपर फर्स्ट में 50 मार्क्स का आएगा। और उसके बाद है general knowledge and general awareness, जो कि 50 मार्क्स का है पेपर फर्स्ट के लिए। उसके बाद है क्वांटिटेटिव एप्टीट्यूड, जिसमें कि बहुत सारे टॉपिक हैं, आप देख लीजिए इसमें यहाँ से वीडियो को पॉज करके। इंग्लिश कॉम्प्रिहेंशन, जो कि पेपर सेकंड में भी आएगा, तो जो पेपर सेकंड में आप पढ़ेंगे वही आपका पेपर फर्स्ट में भी कवर हो जाएगा, इसलिए आप पेपर सेकंड का ही सिलेबस देख लें। अब हम देखते हैं फिजिकल स्टैंडर्ड टेस्ट पीएसटी और फिजिकल एंड्योरेंस टेस्ट पीईटी के बारे में बेसिक इंफॉर्मेशन। स्टार्ट करते हैं फिजिकल स्टैंडर्ड टेस्ट में। इसमें दो रिक्वायरमेंट है, एक तो है हाइट की और दूसरी है चेस्ट की। जो चेस्ट की रिक्वायरमेंट है वो सिर्फ मेल्स के लिए है। मेल कैंडिडेट के लिए मिनिमम हाइट कितनी होनी चाहिए? 170 सेंटीमीटर और चेस्ट अनएक्सपेंडेड 80 सेंटीमीटर, एक्सपेंडेड 85 सेंटीमीटर। और जो हाइट है वो कुछ स्पेशल कैटेगरी जैसे हिल एरियाज़ के लिए, जहाँ की गढ़वाल, कुमाऊँ, हिमाचल प्रदेश, उन सब के लिए रिक्वायरमेंट है 165 सेंटीमीटर। चेस्ट की रिक्वायरमेंट सेम है। और जो शेड्यूल्ड ट्राइब के कैंडिडेट्स हैं उनके लिए हाइट की रिक्वायरमेंट है 165, 162.5 सेंटीमीटर और जो चेस्ट की रिक्वायरमेंट है अनएक्सपेंडेड 77, एक्सपेंडेड 82। और वीमेंस के लिए जो फीमेल कैंडिडेट है उनके लिए रिक्वायरमेंट है 157 सेंटीमीटर और जो स्पेशल कैटेगरी है उनके लिए रिक्वायरमेंट है 155 सेंटीमीटर और जो शेड्यूल्ड ट्राइब से बिलोंग करती हैं उनके लिए रिक्वायरमेंट है 154 सेंटीमीटर की। और एक इंपॉर्टेंट चीज़, वेट, जो कैंडिडेट का वेट होना चाहिए वो करस्पॉन्ड होना चाहिए उसकी हाइट से रिलेटेड, जो कि हम मेज़र करते हैं बीएमआई की हेल्प से। तो सारे कैंडिडेट से रिक्वेस्ट है कि बीएमआई के थ्रू अपना वेट मेज़र कर ले कि वो हाइट के अकॉर्डिंग है या नहीं। अगर नहीं तो उसको बैलेंस करने की कोशिश करें और अभी आपके पास टाइम है, आप बैलेंस कर सकते हैं ईजिली। अब हम देखते हैं फिजिकल एंड्योरेंस टेस्ट के बारे में। सबसे पहले हम मेल कैंडिडेट्स के लिए कवर करेंगे। 100 मीटर रेस कवर करनी है उन्हें 16 सेकेंड में, 1.6 किलोमीटर की रेस कवर करनी है 6.5 मिनट में, लॉन्ग जंप 3.65 मीटर की, हाई जंप 1.2 मीटर की और शॉर्ट पुट 16 एलबीएस का, जिसको कि थ्रो करना है 4.5 मीटर का, और इसके लिए उन्हें तीन तीन चांसेस मिलेंगे। अब हम देखते हैं फीमेल कैंडिडेट्स के लिए पीईटी। उन्हें कवर करना है 100 मीटर की रेस 18 सेकेंड में, हंड्रेड एट हंड्रेड मीटर की रेस 4 मिनट में, लॉन्ग जंप 2.7 मीटर की और हाई जंप 0.9 मीटर के लिए, और इसके लिए उन्हें तीन तीन चांसेस मिलेंगी। अब हम देखते हैं मेडिकल टेस्ट, जो कि सारी पोस्ट के लिए है।
मेडिकल एग्जामिनेशन कौन कंडक्ट करेगा? मेडिकल ऑफिसर ऑफ CAPF। और अगर एक कैंडिडेट हो उसको दो चांसेस मिलेंगे। अगर वो फर्स्ट टाइम अनफिट उसे डिक्लेयर किया गया है तो 15 डेज़ के बाद फिर से आ सकता है मेडिकल के लिए। अगर उसे फिर से एलिमिन-, अनफिट डिक्लेयर किया गया तो उसको एलिमिनेट कर दिया जाएगा एग्ज़ाम के प्रोसेस से। अब हम देखते हैं आइज़ के लिए क्या क्राइटेरिया है। जो नियर विजन के लिए क्राइटेरिया है वो होना चाहिए बेटर आइज़ के लिए एन सिक्स और वर्स आइज़ के लिए एन नाइन। और मिनिमम डिस्टेंस विजन जो होनी चाहिए वो सिक्स रेशियो सिक्स होना चाहिए बेटर आइज़ के लिए, सिक्स रेशियो नाइन होना चाहिए वर्स आइज़ के लिए। और यहाँ पे एक इंपॉर्टेंट चीज़, जो कैंडिडेट ग्लास वेयर कर सक करते हैं, यानी जिनका कि टेस्ट हुआ है और या फिर जिनको किसी भी तरीके की सर्जरी हुई है, वो एप्लीकेबल नहीं है इस सब इंस्पेक्टर की पोस्ट के लिए, तो उनसे रिक्वेस्ट करूँगा वो लोग अप्लाई ना करें। और साथ ही में एक कैटेगरी के कुछ कैंडिडेट और भी हैं जिनको अप्लाई करने के लिए मना किया गया है, वो जो कि सफ़र कर रहे हैं नॉक नी से, फ्लैट फुट की प्रॉब्लम से, वेरिकोस वीन या फिर स्क्विंट इन आइज़ की में से, तो उन लोगों के लिए एप्लीकेबल नहीं है ये पोस्ट। और साथ ही में एक हाई कलर विजन भी होनी चाहिए कैंडिडेट्स के लिए। अब हम आगे बढ़ते हैं, देखते हैं कि जब फाइनल सिलेक्शन हो जाता है और ट्रेनिंग के टाइम अगर कुछ कैंडिडेट इन चीज़ों को परफॉर्म नहीं कर पाते हैं तो भी उन्हें एलिमिनेट कर दिया जाता है फाइनल सिलेक्शन के बाद भी। अब हम देखते हैं इन चीज़ों में क्या-क्या इंक्लूडेड है। Jumping over vertical board, holding the rope on jumping from board, Tarzan swing, jumping on horizontal board, parallel rope, monkey crawl, vertical rope. अगर वो इन सारी चीज़ों को परफॉर्म करने में अनसक्सेसफुल रहते हैं तो उन्हें एलिमिनेट कर दिया जाएगा सब इंस्पेक्टर की पोस्ट से। अब लास्ट जो इंपॉर्टेंट इश्यूज रहता है स्टूडेंट का, मेरे पास काफ़ी क्वेश्चंस आते रहते हैं टैटूज़ के लिए। सर मेरे यहाँ पे टैटू है तो क्या मैं आर्मी में जा सकता हूँ या CAPF ज्वाइन कर सकता हूँ या फिर सब इंस्पेक्टर बन सकता हूँ? तो गाइस टैटू से रिलेटेड बहुत इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन है, प्लीज़ ध्यान से सुनिएगा कि टैटू अलाउ है, कि इंडियन आर्मी में भी टैटू अलाउ है, एस उसकी वजह से सब इंस्पेक्टर की पोस्ट पे भी टैटू अलाउ किए गए हैं। तो हम देखते हैं इसमें कुछ कंडीश-, टर्म्स एंड कंडीशन है, वो हमें देखना पड़ेगा। जो कंटेंट किया है, सबसे पहले कंटेंट क्या है उस टैटू का, जैसे कि या फिर रिलीजियस सिंबल है या फिर किसी का नाम है तो फिर वो अलाउ है। और इसके अलावा अगर वो किसी और चीज़ से रिलेटेड है तो वो अलाउ नहीं किया जाएगा। अब लोकेशन, अगर वो बॉडी के ट्रेडिशनल या फिर इनर पार्ट पे तो वो अलाउ किया जाएगा और सिर्फ लेफ्ट आर्म पे अलाउ किया जाएगा। अगर आपके राइट राइट फोर आर्म पे है तो आपको अलाउ नहीं किया जाएगा, आप एप्लीकेबल नहीं है इस पोस्ट के लिए। और अब देखते हैं साइज, जो एक हमारा जैसे एल्बो ले ले हैंड का। लास्ट में आपको मैं एक इंपॉर्टेंट चीज़ और डिस्कस करना चाहता हूँ, प्रेफरेंस ऑफ पोस्ट। जब आप डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के लिए जाएंगे सारी प्रोसेस होने के बाद, तब आपसे एक प्रेफरेंस ऑफ पोस्ट मांगी जाएगी कि आपको कौन सी प्रेफरेंस चाहिए, उसके अकॉर्डिंग आपको सिलेक्शन होगा कि आपको Delhi Police में ज्वाइन करना है या फिर बीएसएफ में सब इंस्पेक्टर बनना है, सीआईएसएफ में बनना है, सीआरपीएफ में बनना है, आईटीबीपी में बनना है, सशस्त्र सीमा बल में एसएसबी में बनना है। तो आप लोग इस चीज़ को अच्छे से समझ लें कि आप जब वेरिफिकेशन के लिए जाएंगे तब आपको क्लियर कट होना चाहिए कि आपको कहाँ पे सिलेक्शन लेना है, Delhi Police में लेना है या बीएसएफ में या फिर कोई भी। तो आप उस हिसाब से अपनी पोस्ट को प्रेफरेंस दें।